बच्चों, सो सब प्रतिमिनट गति का डिक्टेशन, डिक्टेशन में आने वाले फ्रेज़ देखें अधिक से अधिक, नया विती वर्स, सामानी कामकाज, सत्ता रूर्दल, दूर करने के लिए सर्वविदित है की, मांग कर रहा है, आंतरीक मामला है, ठेराया जा सकता है, दुरुप्योग कर सकती है, लोकतांतरीक प्रक्रिया, ली जानी चाहिए, लंबी अउधी के लिए, हो सकता है की, माना जा सकता है, श्विकार करा सकती, राज्य सरकार ने, लंबी अउधी के लिए, आंतरीक कला, दुरुप्योग कर रही है, सत्ता रूरपाटी, आंतरीक लड़ाई, धकेला जाना चाहिए, लंबे समय के लिए, इजाजत ली जानी चाहिए, विधान सभा में, सामाजिक सेवा, राज्य सरकार, इस बात का कुलासा, सरकार की योड़ से, एसा लगता है कि, राज्य नितिक कारणों से, श्विकार करने को, इस बात को स्विकार कर लिया जाए, प्रस्ण यह उड़ता है कि, बात यह है कि, एसी इस्तिती में, सत्ता पक्ष की योड़ से, कुल मिलाकर, यह इस पस्ट है कि, आंतरीक विवाद, बच्चों यह फ्रेजेस जो आ रहे हैं, वो मैंने आपको लिखा है, अब इन्ही फ्रेजेस का आप उप्योग करके, इस डेक्टेसन को लिखें, कर्मचारियों की हर्ताल के कारण बजट 23 मार्च को प्रस्तूत किया जा सका, और 31 मार्च तक पूरा बजट पारीत कराना संबव नहीं था, इस तरक को मान भी लिया जाए, तो फिर अधिक से अधिक, दो मा का लेखानुदान ही पर्याप्त सा, जिससे बजट पर पूरी तरह बहस हो सके, और नए वित्ती वर्त में सरकार के सामने काच कामकाच में रुकावट पेदा ना हो, विपक्ष का यह आरोफ है कि सत्तारूर्दल में नेत्रत्व के लिए जो कसमकस चल रही है, उसे ही दूर करने की लिए चार मा का समय मांगा गया है, यह सर्वविदित है कि सत्तारूर्दल का एक गुट वर्तमान नेत्रत्व को बदलने की मांग कर रहा है, और उसने सदन की बेठकों का बहस्कार करने तक की धमकी दे रखी है, सत्तारूर्दल का नेता कोन हो यह उसका अपना आंत्रिक मामला है, लेकिन सदन का उस विवात को सुल जाने में उप्योग करना किसी भी मांधन से उचित नहीं ठेराया जा सकता है, यदि लेखा नुदान की अउधी को बढ़ाने की छूट दी गई तो सरकारें इसका दुरूप्योग कर सकती हैं, और लोकतंत्रिक प्रक्रिया को गहरा आगात लग सकता है, लोकतंत्र में सरकार द्वारा किये जाने वाले खर्च के हर पैसे की स्विक्रती विधान सभा या संसत से लिजानी चाहिए, लेकिन यदि लंबी अउदी के लिए लेखा नुजान प्राप्त किया गया तो हो सकता है बजट की आधी रासी सदन की स्विक्रती के बिना ही खर्च कर दी जाए यह इस्तती आपक्ति जनक ही होगी जहां तक राजस्थान का प्रास नहें बजट प्रस्तूत करने में विलंब के कारणों को मान भी लिया जाए तो भी इतनी लंबी अउदी के लेखा नुजान को उप्यूक नहीं माना जा सकता सरकार चाती तो अप्रेल में पूरा बजट स्विकार करा सकती थी जैसा कि लोग सभा में होता आया है राजसरकार ने इतनी लंबी अउदी के लिए लेखा नुजान पास कराने से विपक्षि के इस आरोप को भल मिलता है सत्ता रूर्दल अपनी आंत्रिक कलह को निप्टाने में सदन का दुरूपयोग कर रही है सत्ता रूर्पार्टी की आंत्रिक लडाई वह सत्ता की छीना छप्टी में नहीं धकेला जाना चाहिए लेखा नुदान एक उपचारीक प्रक्रिया है और इसी वजह से उस पर बहस नहीं की जा सकती लेकिन यदि लंबे समय के लिए लेखा नुदान प्राप्त किया जाता तो उस पर बहस होनी चाहिए और कटोती प्रस्ताव प्रस्तूत करने की इजाजर ली जानी चाहिए। विधान सवा में विपक्ष के इस तरक को भी नहीं माना गया। विपक्ष के नेता ने कहा कि इतनी लंबी अउधी के लिए लेखनुदान प्राप करने से विकास के काम की गती अउरुद्ध होगी क्योंकि सरकार समाजिक सेवाओं पर बजट के अनुरूप खर्च नहीं कर सकेगी। राजिसरकार का इन सभी तरकों पर ध्यान न देना अनुचित ही माना जाएगा। माहा का लेखनुदान पास करवाया है। मुख्यमंद्री आज भी यह स्विकार करने को तयार नहीं है कि उनके नेतरतों को उनहीं की पार्टी वाले चुनोती दे रहे हैं। यदि उनकी इस बात को स्विकार कर लिया जाए तो फिर परसन यह उड़ता है कि चार माह का लेखनुदान पास कराने की आउस सकता क्यों पड़ी। एक और बात यह है कि सरकार ने पूरा बजट सदन में प्रस्तुत किया है। इसी स्तिती में उस पर बहस कराने में वह क्यों असमर्द है। इसका भी कोई उत्तर सत्ता पक्ष की ओर से नहीं दिया गया। कुल मिलाकर यह इस पश्ट है कि सरकार अपनी ही पार्टी के आंतरीक विवादों में उलजी हुई है।